कालू जी, जब से वो चिड़िया यहाँ से गई है, भोजन की परेशानी हो गई है। पहले तो हम उसके घर से चुरा के ले आते थे, अब तो हमें जंगल से ढूंढ के लाना पड़ता है, बड़ी परेशानी है।
हाँ गौरी, कह तो तुम बिल्कुल ठीक ही रही हो, लेकिन क्या करें, वो चिड़िया हमसे परेशान होकर भागी है। मुझे तो ऐसा लगता है अब पता नहीं पड़ोस में कौन आया है।
हाँ कालू जी, हमें पता तो करना चाहिए कौन आया है, कैसे लोग हैं, हमारे पड़ोसी तो हैं। आखिरकार हमें उनका दाना चुरा कर ही तो खाना है, क्योंकि हमारे बस की नहीं है कोई भी मेहनत वहनत करनी। हम तो चोरी कर कर ही दाना खाएंगे। कालू जी, जल्दी पता करें कौन है वो।
हाँ हाँ गौरी, अभी मैं देखो थोड़ी देर में पता लगाने जाऊंगा, अभी धूप बहुत तेज हो रही है बाहर।
मेरे प्यारे कालू जी, जल्दी पता करके बताएं। मैं तो सोच रही हूँ जल्द से जल्द चोरी करना शुरू करें। घर में भोजन का एक दाना भी नहीं है, ज़्यादा से ज़्यादा इकट्ठा हो जाएगा तो अच्छी बात है ना। कुछ दिन में बारिश का मौसम भी आने वाला है कालू जी। हमारा तो दिल ही नहीं करता किसी काम का, पर कालू जी ऐसे कब तक चलेगा? हम दूसरों का दाना कब तक चोरी कर कर के खाएं?
अरे गौरी, जब तक चल रहा है तब तक चलने दो ना।
कालू जी, अच्छा हुआ वो चिड़िया हमारे यहाँ से चली गई पड़ोस से। अरे इतनी तेज थी, इतनी तेज थी, उसे पता चल गया था ना जब से कि हम चोरी करते हैं, तो हम पे नज़र रखने लग गई थी। बहुत ही चालाक चिड़िया थी वो। हाँ नहीं तो बच गई वो मेरे हाथों से।
ओ मेरी सुंदर पत्नी, इतना गुस्सा ना करो, हम फिर से चोरी करेंगे, फिर से हमारे पास बहुत सारा दाना होगा।
गौरी और कालू ये जानने के लिए बेताब थे कि उनके पड़ोस में रहने कौन आया था। उनके पड़ोस में तो हरियाली और तोता रहने आए थे।
मिट्टू जी, दूसरे घर हमारा कोई सामान तो नहीं रह गया?
नहीं हरियाली, मैं तो सारा सामान लेकर आ गया दूसरे घर से, कुछ नहीं छोड़ा मैंने वहां पर, सब कुछ चेक करके आया हूँ, तुम परेशान मत हो।
मिट्टू जी, पता नहीं यहाँ के पड़ोसी कैसे होंगे। उस जंगल के पड़ोसी तो बिल्कुल भी अच्छे नहीं थे, पता नहीं।
हाँ हरियाली, मैंने तो अभी किसी पड़ोसी को बाहर देखा ही नहीं, शायद धूप हो रही है इसीलिए अपने घर में बैठे हैं, शाम को निकलेंगे सब।
कालू जी, अब तो शाम भी हो गई है, ये पड़ोसी कब बाहर निकलेंगे? मैं तो कब से खिड़की पे खड़ी हुई हूँ देखने के लिए, मुझसे तो जैसे सब्र ही नहीं हो रहा है देखे बिना।
अरे अरे मेरी सुंदर पत्नी, थोड़ा सब्र करो, अब तो वो पड़ोस में रहने आ ही गए हैं, तो तुम उन्हें देख ही लोगी। थोड़ा सब्र करो, शाम अभी अभी हुई है।
हाँ कालू जी, भगवान जी झूठ ना बुलाए। मैं तो सोच रही हूँ बस वो चिड़िया की तरह ना हो जो भी यहाँ रहने आई हो। चिड़िया मुझे बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती थी, उसका भोजन चोरी करना बड़ा ही मुश्किल हो गया था। अब देखो यहाँ पर कौन रहने आया है, हमें तो बस अपने भोजन से मतलब है।
हाँ गौरी, हमें क्या लेना कौन रहने आया है और कौन नहीं, हमें तो सिर्फ अपने भोजन से ही लेना देना है।
कालू जी, मैं ज़रा जंगल का एक चक्कर तो लगा के आऊँ, क्या पता वो नए पड़ोसी मुझे मिल जाए घूमते घूमते। मैं उनसे जान पहचान बढ़ाना चाहती हूँ कालू जी, ताकि हमें आगे चल के कोई परेशानी ना हो, और उनके साथ अच्छा अच्छा बिहेव करूँगी ताकि वो सोचे कि हमारे पड़ोस की गौरी तो बहुत ही अच्छी है और वो हमारी तारीफ़ करें। कालू जी, सही बोला ना?
हाँ हाँ गौरी, तुम कभी गलत हो ही नहीं सकती हो।
और हाँ कालू जी, तुम भी उनसे अच्छी अच्छी बातें करना, हम दोनों की इमेज अच्छी बनेगी ना उनकी नज़रों में, तभी तो हम उनके घर आना जाना करेंगे, वरना तो बड़ा मुश्किल हो जाएगा। बस अब वो दोनों हमें मिल जाए। मैं क्या सोच रही हूँ कालू जी, मैं जाऊँ और एक चक्कर लगा कर आती हूँ जंगल का।
हाँ हाँ गौरी, तुम जल्दी जाओ और जल्दी चक्कर लगाओ, क्या पता वो तुम्हें जंगल में ही मिल जाए। जल्दी जाओ।
गौरी अपने नए पड़ोसियों से मिलने जाती है। मिलने क्या जाती है, मिलना तो सिर्फ एक बहाना होता है। वह तो ये देखने जाती है कि हमारे पड़ोस में आया कौन है और मैं चोरी ठीक से कर पाऊंगी कि नहीं।
अरे तोते भाई रुके, आप ही हैं जो हमारे पड़ोस में रहने आए हैं, नए नए नेबर्स।
हाँ हाँ, मैं ही हूँ जो आपकी पड़ोस में रहने आया हूँ, अपनी पत्नी के साथ रहने आया हूँ। हम दूसरे जंगल में रहा करते थे पहले, अब।
अच्छा हुआ तोते भाई आप इस जंगल में आ गए और आपने हमारी पड़ोस में घर लिया है। आपको चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं है। अगर कोई काम आधी रात पर भी होए तो आप हमें याद करिएगा, हम आपके पड़ोसी हैं। और मेरे पति का नाम है कालू, प्यार से उसे कालू जी बोलते हैं। ठीक है?
हाँ गौरी बहन ठीक है, आप तो बहुत अच्छी हैं जो मेरे से खुद ही मिलने आ गई। मैं तो सोच रहा था पता नहीं इस जंगल के पड़ोसी होंगे कैसे, पर आप तो बहुत अच्छी हो।
अरे तोते भाई, कैसी बातें कर रहे हो? एक पड़ोसी तो दूसरे पड़ोसी के काम आता है। आप हमारी मदद नहीं करते क्या? अगर हम दूसरे जंगल में नए होते, बताएं बताएं ज़रा मुझे।
अरे गौरी बहन, कैसी बातें कर रही हो, मैं तो ज़रूर मदद करता आपकी। आप तो वैसे भी बहुत अच्छी हो। चलो अब मैं घर चलता हूँ, हरियाली मेरा इंतज़ार कर रही है।
मिट्ठू और गौरी अपने अपने घर चले जाते हैं। गौरी की मुलाकात मिट्ठू से हो चुकी थी और वह उसे पर अपना जादू चल चुकी थी। वहां मिट्ठू हरियाली के पास जाकर बैठता है और बताता है अपनी पड़ोसियों के बारे में।
चलो यहाँ पे तो हमारे पड़ोसी अच्छे हैं, वरना वहाँ पर तो हमें पड़ोसी अच्छे मिले ही नहीं थे बिल्कुल भी। अरे कबूतर भाई, आप यहाँ बैठकर क्या कर रहे हैं अकेले? यहाँ क्यों बैठे हैं आप? क्या हुआ आपको?
कुछ नहीं हरियाली, बस ऐसी थोड़ी देर अकेले बैठने का मन हुआ तो बैठ गया। वैसे तुम कहाँ से आ रही हो? तुमने तो यहाँ का जंगल छोड़ दिया था ना?
हाँ कबूतर भाई, जिस जंगल में मैं गई हूँ उस जंगल के पड़ोसी भी बहुत अच्छे हैं, मिट्ठू जी बता रहे थे।
अच्छी बात है हरियाली, पड़ोसी तो अच्छे ही होने चाहिए, बुरे वक्त में साथ देते हैं।
ठीक है कबूतर भाई, तो मैं चलती हूँ, आप अपना ख्याल रखना।
इतना कहकर हरियाली वहां से चली जाती है। हरियाली अपनी माँ से मिलने जा रही होती है एक दो दिन के लिए, और मिट्ठू घर पर अकेला होता है। वह भी अपना दाना ढूंढने के लिए जंगल की ओर चला जाता है।
मिल गया मिल गया, मुझे भोजन मिल गया। अरे पका हुआ मीठा आम, इसे तो देखकर ही मुंह में पानी आ रहा है। जल्दी से इसे अपने घर ले जाता हूँ।
तोता पका हुआ आम लेकर अपने घर जाता है और घर में रख देता है। उसे बहुत तेज प्यास लगी होती है। वह नदी पर पानी पीने चला जाता है और वहां जाकर पेट भर के पानी पीता है। अब अपने घर की तरफ आता जाता है। जैसे ही वह अपने घर आता है वह देखता है और हैरान हो जाता है, उसका पक्का हुआ आम चोरी हो चुका था।
ए भगवान, अभी तो रख कर गया था मैं और अभी मेरा चोरी हो गया आम। अब मैं क्या करूं? कितनी मुश्किल से ढूंढा था मैंने अपना पका हुआ आम। मैं तो बहुत दुखी हो गया हूँ। आज तो मैंने कुछ भी नहीं खाया है। लगता है आज मुझे भूखा ही सोना पड़ेगा। मेरी तो किस्मत ही खराब है, आज तो हरियाली भी घर पर नहीं है।
तोता उस रात भूखा ही सो जाता है। फिर अगली सुबह होती है।
गौरी, कल हमने उस मोटे चोंच वाले का मीठा आम चुराया था ना, मेरे तो सपने में भी मीठा आम ही आया, बहुत ही टेस्टी था। अब वो मोटी चोंच वाला घर में पड़ा है भूखा, कहीं दाना लेने नहीं जा सकता है क्या? घर में पड़ा है।
छोड़ो ना कालू जी, थोड़ी देर आराम करने दो। तुम उस मोटी चोंच वाले की तो मुझसे बात ही मत करो, मुझे तो बहुत नींद आई है।
गौरी, रात का भोजन तो हमें उसकी बदौलत मिल गया, अब हमें दोपहर का भोजन भी तो चाहिए।
कालू जी आप चिंता ना करें, वो मोटी चोंच वाला सुबह ही उठ के चला गया होगा, और नहीं गया होगा तो चला जाएगा।
अरे गौरी, मेरी तो भूख से जान ही निकली जा रही है, जल्दी से देख कर आओ जरा वो गया या नहीं गया भोजन लेने।
आप भी ना कालू जी बस मुझे ही परेशान करते हो, खुद भी तो उठकर देख सकते हो थोड़ा। इतना आलसीपन किसने बताया?
चुप कर जाओ गौरी, तुम ही तो हो जो भी हो, कभी भी दाना ढूंढने नहीं जाती हो, जब भी जाता हूँ मैं ही जाता हूँ।
ओए कालू जी चुप कर जाओ, कल चोरी करके वो मीठा वाला आम मैं ही लाई थी, तुम्हें तो पता भी नहीं था कि वो पानी पीने गया है या नहीं।
जभी तो मैं कहता हूँ गौरी जैसा कोई नहीं है, मेरी पत्नी गौरी जैसा कोई नहीं है। गौरी मुझे बहुत।
ठीक है कालू जी, मैं देखने जाती हूँ वो कहाँ है और खा भोजन लेकर आया है या नहीं।
गौरी और कालू इतने आलसी थे कि उनका मुकाबला पूरी जंगल में आलसी पाने में कोई नहीं कर सकता था। दोनों के छत्तीस के छत्तीस गुण मिलते थे। गौरी तोते पर नजर रख रही थी कि वह भोजन लेने गया है या नहीं। जैसे ही मिट्ठू भोजन लेकर आएगा वो उसका भोजन चुरा लेगी। तोता कल से ही बहुत भूखा था, इसलिए सुबह होते ही भोजन लेने जा रहा था और गौरी उस पर नजर रख रही थी।
अरे वाह, गया मोटी चोंच वाला। रात को तो इसे मैंने भूखा ही रखा था, इसका पका हुआ मीठा आम जो चोरी करके ले गई थी। चलो गया ये मोटी चोंच वाला, मेरे रात के भोजन का इंतज़ाम तो हो ही जाएगा। जैसे ही ये लेकर आएगा इसका भोजन तो मैं ही चुराऊंगी, देख लेना। मैं तो चली कालू जी को बताने।
गौरी बहुत खुश थी क्योंकि तोता अपना भोजन लेने गया था और उसे चोरी करने में आसानी होती थी। तोते के घर से गौरी खुशी खुशी अपने पति को बताने जा रही थी।
हाय हाय कालू जी, एक खुशखबरी है, कहो तो सुना दूं। मैं तो बहुत ही खुश हो रही हूँ। तुम्हें पता है वो मोटी चोंच वाला तोता भोजन लेने गया है कालू जी, भोजन।
अरे गौरी चुप कर जाओ, चुप कर जाओ, इतनी खुशी हो रही है तुम्हें। मुझे तो पता ही था वो भोजन लेने तो जरूर जाएगा, मोटी चोंच वाला भूखा थोड़ी ना रहेगा, पता था मुझे।
हाय हाय कालू जी, अगर आज भी वो मीठा पका हुआ फल ले आया तो हमारे तो मज़े ही आ जाएंगे। रोज़ रोज़ वो मोटी चोंच वाला करे मेहनत और हम खाएं घर में बैठ के, कितना मज़ा आएगा कालू जी। हाय हाय, मेरे से तो कालू जी इंतज़ार भी नहीं हो रहा है, कब आएगा वो।
गौरी गौरी सब्र करो, आ जाएगा, तुम तो पागल ही हो चुकी हो।
ए भगवान, कालू जी पागल की क्या बात है, रोज़ रोज़ मीठा फल मिलना मुश्किल ही नहीं नामुमकिन है। आज पता नहीं वो क्या लेकर आएगा मोटी चोंच वाला। वैसे तो बहुत मेहनती है, कल भी जंगल से मीठा फल ढूंढ ही लाया, आज देखते हैं आज क्या लाएगा। ए भगवान, जल्दी से आ जाए वो, मेरे से तो सब्र ही नहीं हो पा रहा है कालू जी, बस जल्दी से मोटी चोंच वाला मीठा फल ले आए।
अरे मेरी सुंदर पत्नी, सब्र करो सब्र, आने तो दो उसे।
ए भगवान, क्या करूं, तूने मुझे ऐसा क्यों बनाया है जो मुझ में इतना लालच भरा पड़ा है, और सब्र नाम की तो मुझ में चीज ही नहीं है। जैसे भगवान झूठ ना बुलाए, मेरे से नहीं हो रहा इंतजार, जल्दी से वो मोटी चोंच वाला खाना ले आए, भूख लगी है।
गौरी गौरी मेरी सुंदर पत्नी, सब्र करो सब्र, सब सही होगा।
वहाँ तोता भी अपना भोजन लेकर आ चुका था और उसने अपना भोजन घर में रख दिया था। उसने सोचा पहले मैं थोड़ा पानी पीकर आ जाता हूँ, फिर आराम से भोजन खाऊंगा। वो कल की तरह फिर से पानी पीने चला गया और गौरी उसे छुप छुप कर देख रही थी। गौरी ने देखा कि तोता पानी पीने जा रहा है। फौरन ही वो उसके घर में घुसती है और उसका दाना चोरी कर लेती है। तोता थोड़ी ही देर में अपने घर वापस आता है। जैसे ही वह घर वापस आता है, उसका दाना चोरी हो चुका होता है। वह बहुत पछताता है कि मैं पानी पीने गया ही क्यों। वह चुपचाप बैठा था। फिर उसने सोचा कि चलो मैं थोड़ी देर चिड़िया से ही मिल आता हूँ। वह चिड़िया से मिलने जाता है और चिड़िया को पूरी बात बताता है। फिर चिड़िया उसे एक बात बताती है, क्योंकि चिड़िया भी पहले उसी जंगल में रहा करती थी जिसमें अब तोता रहा करता था।
चिड़िया बहन तुम ठीक हो? मैं तुमसे मिलने आया था आज, काफी दिन हो गए हैं।
हाँ मिट्ठू भाई, मैं तो बिल्कुल ठीक हूँ, आप बताएं, आप दूसरे जंगल में जाके खुश तो हैं ना?
चिड़िया बहन आपसे क्या ही छुपाना, जब से मैं दूसरे जंगल में गया हूँ मेरा तो रोज भोजन ही चोरी हो जाता है, भूखा हूँ मैं, भूख।
क्या तोते भाई सच में? मैं जानती हूँ तुम्हारा भोजन किसने चुराया होगा।
क्या सच में जानती हो चिड़िया बहन तुम?
हाँ हाँ तोते भाई, मुझे सब पता है। जब मैं उस जंगल में गौरी और कालू के घर के पास रहा करती थी ना, वो गौरी चोर मेरा भोजन रोज चुरा के ले जाया करती थी। एक दिन मैंने उसे रंगे हाथों पकड़ लिया, फिर तो मैं वहाँ रुकी ही नहीं, मैंने जंगल ही चेंज कर दिया। उसने मुझे इतना परेशान किया गौरी और
अब तोते को सारी बात समझ आ चुकी थी, वह समझ गया था जो गौरी उसे इतना अच्छा अच्छा बोलकर अपनी तरफ कर रही थी, असल में वह गौरी और कालू ही चोर थे। तोते ने अपने दिमाग में कुछ सोचा था और चिड़िया से बोलता है, चिड़िया बहन अब मैं जा रहा हूँ। वह अपने घर आता है, सबसे पहले वह गौरी से ही मिलता है और गौरी से बोलता है,
अरे तोते भाई, आप यहाँ क्या कर रहे हैं? आप तो कहीं गए हुए थे ना, क्या हुआ आज अचानक से मेरे पास कैसे आना हुआ आपका, बताइए।
गौरी बहन, बस मैं आज आपको ये बताने आया हूँ कि मेरे घर से बहुत दाना चोरी होता है। आज तो मैंने इतना भरा हुआ है घर में दाना, पर मैं क्या करूँ, चोरी ना हो जाए, इसीलिए परेशान हूँ।
अरे मिट्ठू भाई, आप परेशान ना हो, मैं आपके घर पे नज़र रखूंगी रात को। अगर आंख लग गई तो वो एक अलग बात है, लेकिन आप बेफिक्र होकर सो जाएं। मैं ना आपके घर पे नज़र रखूंगी, कौन है जो चोरी कर रहा है यहाँ पर।
ठीक है गौरी बहन, अब रात होने वाली है, मैं जाकर सो जाता हूँ। मुझे वैसे भी आज बहुत नींद आई हुई है।
ठीक है तोते भाई, आप जाकर सो जाएं बेफिक्र होकर।
तोता वहां से चला जाता है। तोता मन ही मन खुश होता है कि गौरी की बच्ची आज भी चोरी करने आएगी, आज इसे पकड़कर देख कितना मारता हूँ, इसकी तो दिमाग की हालत ही खराब कर दूंगा मैं, अब ये चोरी करना ही भूल जाएगी। वो अपने घर पहुंच जाता है। वहां दूसरी ओर गौरी और कालू बहुत खुश थे कि तोते को उन पर शक नहीं है और अब वो रात को चोरी करने चल देते हैं। वहां दूसरी ओर तोता जगा हुआ था। वह जैसे ही तोते के घर में घुसती है, तोता उसके डंडे डंडे लगाता है। गौरी तेज तेज चिल्लाती है और वहां से भाग जाती है। तोता बहुत खुश होता है और हंसी तो उसकी रुकती ही नहीं है।
देखा दोस्तों, गौरी ने चोरी की थी तोते के घर, तो उसे कितनी पिटाई पड़ी। आप लोग कभी भी चोरी मत करना, चोरी करना बुरी बात है। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें। और ऐसी बहुत सारी वीडियो हैं जो हमने अपने चैनल पर अपलोड कर रखी हैं। जो भी भाई अपनी बहन से प्यार करता है या बहन भाई से प्यार करती है, वो हमारी रक्षाबंधन की वीडियो ज़रूर देखे। चिड़िया ने भी राखी बांधी है और तो और गौरी का भी भाई है। पता है, गौरी ने तो बहुत सारे पैसे मांगे थे उससे राखी बांधने के, उसकी तो पिटाई लगते लगते बची है।
चलो अब अगली बार मिलते हैं। चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करना ना भूलें। बाय।